हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका विपिन वेब एकेडमी में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं हम Accordion के बारे में। JQuery UI यानी यूज़र इंटरफेस के Accordion का यूज़ हम किस तरह करते हैं, Accordion क्या होता है। Accordion का यूज़ अगर आपने बूटस्ट्रैप पढ़ा होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि आ, मैं आपको ब्राउज़र पे दिखाता हूँ। कुछ मैंने टेक्स्ट यहाँ पे आपके लिए आ, जो है डमी टेक्स्ट मैंने ले रखा है। तो Accordion कर, करता क्या है <coughs> सॉरी, Accordion करता क्या है कि जैसे ये है what is lorem ipsum, ये जो इतने जो हेडिंग टैग मैंने दिया हुआ है, ये ये हमारे जो एलिमेंट हैं और ये सब, ये जो ये लाइनें हैं ये छुपी रहेंगी। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डिटेल्स पूरा आएगा, जब आप सेकंड वाले पे क्लिक करेंगे तो ये वाला डिटेल आएगा और फर्स्ट वाला जो है क्लोज हो जाएगा। ठीक है, फिर इस पे करेंगे तो ये सेकंड वाला क्लोज हो जाएगा और ये थर्ड वाला ओपन हो जाएगा। तो Accordion jQuery में Accordion का यूज़ हम किस तरह करेंगे और आपने बूटस्ट्रैप में अगर देखा होगा तो वहाँ पे किस तरह हमने यूज़ किया है। तो चलिए, मैं ये एक डमी टेक्स्ट है और ये टेक्स्ट कुछ इस प्रकार है जो कि यहाँ पे हेडिंग एच थ्री और डिव में एक पैराग्राफ बना के मैंने वो सारे के सारे टेक्स्ट लिखा हुआ था। तो इसमें कुछ भी हमें सी एस एस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सी एस एस हमें कुछ भी नहीं करना है, ये एक थीम है। <coughs> सॉरी, जब हम Accordion jQuery में Accordion का यूज़ करेंगे, यानी Accordion का यूज़ यानी कि हमारा एक प्री डिफाइंड फंक्शन है Accordion, तो ये ऑटोमेटिकली थीम के अकॉर्डिंग सारी स्टाइलिस्ट हो जाएंगे। तो हमें सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पे एक आईडी दे देते हैं। आईडी आईडी मैं दे देता हूँ Accordion, ठीक है, या जो मर्जी आप डेमो
या भी रख सकते हो आप, ठीक है, Accordion डेमो
Accordion ही रख देता हूँ। ए Accordion की spelling A double C O R D, okay, क्योंकि कभी कभी स्पेलिंग मिस्टेक हो जाएगी तो आ, जो है इसमें नहीं, आईडी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम जब वहाँ पे लिखेंगे, चलिए यहाँ पे लिख के हम दिखा देते हैं आपको कि कैसे करना है। ठीक है, तो स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट के अंदर हम जब जो है सॉरी ये स्टाइल कहाँ से आ गया, ओके फाइन, ये यहाँ पे मुझे स्क्रिप्ट लिखना है, स्क्रिप्ट, ओके। अब स्क्रिप्ट के अंदर सिंपल सा हमें आईडी का नाम, पहले तो हम डॉलर लिख के फंक्शन लिखेंगे हमेशा की तरह जैसे लिखते हैं, फंक्शन Parenthesis open close then curly bracket open, यहाँ पे सेमी कॉलम लगा दीजिए, ठीक है। नाउ फिर से डॉलर और फिर अपनी आईडी का नाम, आईडी का नाम क्या है हमारा, आईडी शुरुआत होगा है accordion, A double C O D I O. Accordion के बाद हमें अकॉर्डियन करेंगे जब यहाँ पे डॉट लगा के अकॉर्डियन आप लिखेंगे और parenthesis open close semi colon, तो ये जो है थीम के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली स्टाइल बन जाएगी और सारे टेक्स्ट छिप जाएंगे, ठीक है। हमें सीएसएस के थ्रू डिस्प्ले नन नहीं करना पड़ा, सिर्फ अकॉर्डियन लिख दिया, बाकी सब काम हमारा थीम कर देगा, ठीक है। कंट्रोल एस और रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फर्स्ट लाइन यहाँ पे दिख रही है आपको, जो कि टेक्स्ट ये वाला शो हो रहा है। जब मैं ये वाला सेकंड वाला ओपन करूंगा, देख रहे हैं थीम के अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर भी चेंज हुआ है, तो फर्स्ट वाला बंद हो जाएगा। देखिए मैं क्लिक किया, फर्स्ट वाला बंद हो गया, सेकंड खुल गया। फिर थर्ड वाले पे क्लिक करता हूँ तो सेकंड बंद हो गया और थर्ड वाले टेक्स्ट आ गया। फोर्थ पे करता हूँ तो थर्ड वाला बंद हो गया, फोर्थ वाला ओपन हो गया। देख रहे हैं कितना बढ़िया इसकी डिज़ाइन है, थीम के अकॉर्डिंग अच्छी लग रही है काफ़ी। हमें कुछ भी नहीं करना पड़ा। देख रहे हैं कितना बढ़िया और कितना अच्छा लग रहा है अपने ब्राउ <coughs> अपने वेबसाइट में। ये जो हमारे एलिमेंट है कहीं भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं आप। और देख रहे हैं एक भी हमने यहाँ पे सी एस एस कोड का यूज़ नहीं किया, सिंपल सा जो है हमने अकॉर्डियन लिखा है, आईडी देखिए और बाकी सारी ये खुद ऑटोमेटिकली थीम जो है डिज़ाइन हो गई है अच्छी से। तो ये थीम के ऊपर डिपेंड करता है, जो थीम आप चूज़ करें उसके अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली ये स्टाइल दिखा बन जाएगा अपने आप और जो है इस तरह से अकॉर्डियन काम करेगा। इसी तरह मोबाइल फ़ोन में भी ऐसे ही होता है। जैसे मैं रिस्पॉन्सिव करता हूँ तो देखिए रिस्पॉन्सिव के लिए भी ये देखिए ये प्रॉपर रिस्पॉन्सिव है। अगर ये वाला ओपन करूँगा तो पहला वाला टेक्स्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब नीचे जाकर आप यहाँ से नीचे जाइए और नीचे जाकर सेकंड वाला ओपन कीजिए तो पहला वाला बंद हो जाएगा। तो इस तरह से ये रिस्पॉन्सिव मोबाइल में भी वर्क बहुत ही बढ़िया करता है। तो JQuery का यूज़ करके हम इसे काफ़ी अच्छा और अट्रैक्टिव बना सकते हैं अपने वेब पेज को, JQuery UI का। यही होता है user interface. Front front end में जो फ्रंट एंड डेवलपर होते हैं अधिकतर उनको भी JQuery UI जो है बहुत ही अच्छी तरह से आता है, क्योंकि फ्रंट एंड में हमारा जो है JQuery और जावास्क्रिप्ट और साथ में HTML CSS का नॉलेज बहुत ही अच्छी तरह होना चाहिए, तो फ्रंट एंड काफ़ी अच्छा बन जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में अकॉर्डियन के बारे में आपने पढ़ा, उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, have a nice day.